हैलो फरेंड्ज मैं फ्रितिवर्म अपने फूर चनल पर आपका स्वागत करती हूँ वैनिला कस्टर आइस्क्रीम की रेसिपी लेकर आये है जोकि असी keen on the नियूंन का रैडी हो जाती है कर दोद के तरहाँ के लिए 3 स्वाराइक था दोड़ गढे एप्सपर लिए 1-2 बोडर बिखा दोडर, ईचीन पटीत संसे पाली, सुथट मलाई कम दोड़,े और खारता दोडर , ऑचीन कर दोड़ बाएक करने के लिए 10 घृत कार। इस वाली provide 1 कर दुद्ड लगाने के लिए नुख समी है लिए चिया नब थोड़ा दूड़ा डालकर इसका एक पेश्ट मैं तयार कर लेंगे कर स्टर्ड पोडर का इस तरह से हमने गुड़ बना कर तयार कर लिए यहां पर यह दोबड़े चम्मच फ्रेसम लाई लें इसको हम बीट कर लेंगे के यहां पर यह दूद में बॉइल आ गया है के आपके घरों में जो भी दूद आता है उसी दूद कर सकते हैं बॉइल आने के साथ ही हम इसमें कस्तर पोडर को एड कर देंगे इसको मैंने चान लिया है ताख इसमें कोई भी लंज ना पड़े अभी हम इसको ग्राइंड करेंगे अगर इसमें लंस पड़ भी जाते हैं तो ग्राइंड करते समय वह अच्छे से बीठ हो जाएंगे कस्टर डालने के बाद हम इसे लगाता चलाते हुए बनाना है अब इसमें हम फ्रेस मलाई एट कर देंगे अब इसमें हम चीनी एट कर देंगे यहाँ पर फोर टी स्पून मैंने चीनी लिए चीनी आप अपनी डेस के नुसार कम जाता कर सकते हैं अब हम यहाँ पर इसको बन कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे यह यहाँ पर पूरी तरह से ठंडा हो गया है यहाँ पर यह मैंने ग्राइंग जार लिया है इसको हम जार में डाल देंगे जार में डालकर इसको हम ग्राइंड कर लिए इसको हमने ब्लेंड कर लिया है अब यहाँ पर यह मैंने एक कंटेनर दिया है इसको हम कंटेनर में डाल देंगे यहाँ पर यह कुछ ड्राइफ्रूट्स को मैंने बारिक चॉप कर लिया है इसको हम ड्राइफ्रूट्स से गार्नेस कर देंगे अब इसको हम कवर करके ओवरनाइट के लिए या फिट सास से आठ घंटे के लिए फ्रिजर में रख देंगे सेट होने के लिए लिजे फ्रैंस यह हमारी सुपर फ्लैपी आइस क्रिम बनकर रडी हो गई है कस्टेड आइस क्रिम अब हम इसको सर्व करेंगे इसको आप अपने टेस्स के अनुसार किसी से भी गानेश कर सकते हैं यहाँ पर यह मैंने इसको चॉकलेट सिरफ से गानेश कर दिया है देन इसमें हमने एक चॉकलेट रोल लगा दिया है यह दूसरी आइस क्रिम को हमने अनार से गानेश कर दिया है लिजिए फ्रेंड्स यह हमारी वैनिला कस्टेडाइस ट्रिम बनकर रेडी है आप अपने केस्ट के नुसार इसे ड्राइफ फूट्स या किसी भी फूट्स से गार्निस कर सकते हैं कैस्ट भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक पर शियर करें